उत्तर प्रदेश BJP प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने आज बदायूं से भाजपा सांसद संघमित्रा मौर्य से मुलाकात की। एक तरफ जहां संघमित्रा मौर्य के पिता स्वामी प्रसाद मौर्य समाजवादी पार्टी में हैं और लगातार भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर हैं, ramcharitmanas को लेकर के लगातार विवादित बयान दे रहे हैं। इस बीच भूपेंद्र चौधरी ने संघमित्रा मौर्य से तकरीबन आधा घंटा मुलाकात की। मुलाकात के काफ़ी सियासी मायने निकाले जा रहे हैं क्योंकि ये बातचीत काफ़ी अहम मानी जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार स्वामी प्रसाद मौर्य BJP पर हमलावर हैं, उनकी पुत्री संघमित्रा मौर्य अभी भी भाजपा की बदायूं से सांसद है और लगातार अगर बात करें तो संघमित्रा मौर्य इस पूरे मसले के बाद से चुप्पी साधी हुई है, किसी भी पक्ष में नहीं बोले, ना तो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बोल रही है, ना तो समाजवादी पार्टी के पक्ष में बोल रही है। लेकिन जिस तरीके से आज BJP के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने उनसे मुलाकात की और आधा घंटे तक ये मुलाकात चली, इसके सियासी मायने काफ़ी ज़्यादा निकाले जा रहे हैं क्योंकि 2024 का चुनाव सामने है और लगातार स्वामी प्रसाद मौर्य BJP पर हमलावर हैं और ऐसे में भूपेंद्र चौधरी का संघमित्रा मौर्य से मिलना काफ़ी कुछ अहम हो जाता है क्योंकि आज Delhi दौरे पर हैं BJP के प्रदेश अध्यक्ष और उन्होंने ये मुलाकात Delhi दौरे पर ही की है, तो इससे ये मुलाकात काफ़ी ज़्यादा अहम हो जाती है क्योंकि एक तरफ जहां स्वामी प्रसाद मौर्य BJP के खिलाफ हैं तो वहीं उनकी पुत्री भाजपा की बदायूं से सांसद हैं और उनकी मुलाकात प्रदेश अध्यक्ष से काफ़ी अहम इसलिए भी होती है कि इस पूरे प्रकरण के बाद पहली मर्तबा प्रदेश अध्यक्ष ने जाकर के संघमित्रा मौर्य से मुलाकात की है। कृष्ण वीरपाल रावत के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, Delhi.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।